अपनी तीनु एनी दूर रखके जवान की तैराब्या ते जगीदार ते गोड़ियां दी तमक होदे करतों मिलां दूर रेंदी आज ची ते नशालत था हाकू ते होशिप चांके जदो अपनी अपनी असनी सूरत बेखिये ते खौप आगे तीन सो से जएद फिल्मों में काम करने वाले अदाकार अकबाल हसन पाकिस्तान की पंजबी फिल्मों के एक मुनफरिद आलराउंडर अदाकार थे जो बयक वक्त हीरो, साइड, हीरो, विलेड, मौाविन और करेक्टर, एक्टर करदारों में नज़राते थे अकबाल हसन अपने फिल्मे केरियर का अगाज एक एक्स्टर अदाकार के तोर पर किया था पंजब दा शेर, 1965, खलीफा, 1964, दिल्दा जानी, मिर्जा जट, 1967 और पिंडी कुडी, 1968 वगेर जिसी मशूर फिल्मों में चोटे मोटे केरदारों और खास तोर पर विलन पर्टी के चम्चे में नज़र आते थे देतकार रियाज एहमन नेकबल हसन को एक एक्स्टर अदाकार के तोर पर फिल्म काला पानी 1963 रिलीज में मतारिफ करवाने के बाद एक मुकमल हीरो के तोर पर पहली बार पंजबी फिल्म ससी पनू 1968 में भी मोका दिया था लितुफ की बात ये थी के जिस मशूर शाके चेले चम्चे बनते थे इसी बारी बरकम विलन के मुकाबले में हीरो भी बने इस का मिया फिल्म में उन पर और उनकी हिरो नगमा पर फिल्माई हुआ गीद जदो तेरी दुनिया तू प्यार ठर जाएगा अहमद राही ने लिखा था और रह्मान वर्मा ने इसकी दुन बनाई थी इस सूपर हेड गीत को मल गए तरन्न, नूर जाह और मेदियसन ने गाया था और क्या कमाल गाया था ये मेदियसन का गाया हुआ पहला सूपर हेड पंजाबी गीत था दुनिया तो प्यार तुर जाएगा इस फिल्म की रिलीज से कबल ही देखकार इस सुलिमान की पंजाबी फिल्म यार दोस्त में भी इकबाल असन को कर्ष्ट किया गया था इस फिल्म में अकमल नग्मा के सब पस्ट हीरो ते मौम्मद Алली फिरदोस के साथ सिकंड हीरो थे जब के एकबाल हसन को तीसरे एहम केरदार के तोट पर फिल्म में शायमिल किया था हिदेखकार हिदर चूदरी की फिल्म सौना 1968 में पहली बार आलिया के साथ सिकन हीरो कास्ट हुए थे इसी साल ही देदकार मसूत परवेस की फिल्म मुराद बलोच में मरकजी किरदार तो पिर दोसो और अजास नहीं किये थे लेकिन अकबाल हसन ने रांजा और नाईब नामी अदाकार ने हीर के किरदार ने बाये थे यह वाट ना पाव पुए गिया तो यह वे चला हुलारे ले ले उसी किसा अजास के साथ टाइटल रोल किया था जो दिल्ला बट्टी की महबूबा नुरा फिर दोस को चीन के ले जाता है 1970 में अकबाल हसन के क्रेड़ पर 15 फिल्मे थी जिन में बेशतर फिल्मों में सिकंड हीरो थे फिल्म चड़दा सूरज में पहली बार के रेक्टर एक्टर और फिल्म सरदारा 1970 में विलन थे बतोर साइड हीरो पहली उर्दू फिल्म रेश मामर रिलीज वी जिसमें उनकी जोड़ी आलिया के साथी इसी दो तारीख यूर्दू फिल्मों में मौविन अदाकार थे फिल्म घरनाता में स्पैन में मुसल्मानों की जवाल की दास्तान थी जबके ये अमन 1971 कश्मीर पर बनाएगी फिल्म थी दोनों फिल्मों में अकबाल हसन के किरदार मुजाहिदों के थे इसी साल की मुतादित फिल्मों में विलन थे और पेश्टर फिल्मों में सिकंड हीरो के तोर पर नजर आए 1922 तर में भी अकबाल हसन के इससे में डेल दर्जन फिल्में आई जिन में से एकलोती उर्दू फिल्म बदलेगी दुनिया साथी इस फिल्म के फिल्म साज अकबाल हसन के इलावा इनके बेहनुई अगा हसन थे जेबा और मुम्मद अली मरकजी जोड़ी ते जबके अकबाल हसन की सानवी जोड़ी राईनी के साथ और उनके चोटे बाई तन्जीम हसन की जोड़ी संगीता के साथ बनाई गई थी फिल्म चंगा खून के लावा फिल्म इश्टिहारी मुल्जिम 1972 में अकबाल हसन और फिर्दोस के साथी थे इस साल सिकन हीरो के तोर पर खान चाचा, हीरा मोती, पुत्तरदा प्यार, सजन बेफरवा, सरदल दीबाजी, सुल्तान और इंतकाम बड़ी फिल्मे थी 1973 में बी अकबाल हसन की फिल्मों की तेदाद डेल दर्जन के करीब थी वहेद उर्दू फिल्म बागी हसीना थी जो आलिया के साथ इकबाल हसन की फस्ट पियर के तोर पर एकलोती उर्दू फिल्म थी फिल्म गुलाम 1973 रिलीस सोलो हीरो के तोर पर एक काम्याफ फिल्म थी लेकिन दीगर फिल्मों में विल्यन और सिकंड हीरो के तोर पर नज़र आए फिल्म आउ 1973 में रोना लेला मुनीर हुसेन और मुसुद रना का ये कोरस गीत सब तुर गए खान वडेरे तेरा मेरा दोर आगया अकबाल हसन के लावा आलियो और हबीब पर फिल्म आए गया तर ना वे एतरे नल कौने बापी एतरी द्रानी है नेकर उड़ जवान हो गया 1974 में अकबाल हसन की फिल्मों की तेदाद डेल दर्जन से जाइद थी फिल्म इश्क मेरा ना में आलियो और वईद मुराद के मकाबल विल्न के रोल में थे हिरेतकार श्वाक मलिक ने बनी पुरानी उर्टू फिल्म सल्मा 960 रिलीस का पंजाबी रिमेक फिल्म बोला सजा 1974 के नाम से बनाया था उन्होंने लवदीन का रोल अकबाल हसन से करवाया था जबके एजाज ने वही रोल किया था जो वो पहली फिल्म में कर चुके थे ओद्गार दिन ता जब लाहोः श्वार की सैनमाई में एदुल फितर के मौका पर साथ फिल्में रिलीस वी तीनु faço में से चार फिल्में शेर खान साला साहब चन वर याम और मिलेगा जलम ता बदला सूपर हेट फिल्मे थी अकबाल हसन इन सबी फिल्मों का हिस्सा थे फिल्म शेयर खान उन्से विकस्टी रिलीज के टाइटल रोल में अकबाल हसन ने ऐसी शांदार पर फामिस दी के फिल्म नाकदीन हैरान रहे गई बिला शुबा ये रोल अकबाल हसन के फिल्मी केरियर का सबसे बड़ा रोल था जिसने उने एक्शन पंजाबी फिल्मों के सोनहरी दोर में सुल्तान रही और मुस्तफा कुरेशी के बाद तीसरा मखबूल तरीन अदाकार बनाये था अकबाल हसन की मखबूलियत और मस्रूफियत का ये आलम ता कि अगले तीन बरसों में चे दर्जन से जायत फिल्मों में काम कर रहे थे इंतिकाल के बाद अग्बाल हषen की 40 से जायद फिल्में रिलिज हुई जो एक रेकार्ड हुई तीन सु से जायद फिल्मों में काम किया था गोई अपने 20 साल्य फिल्म केैरियर में 15 फिल्मों की सालना आस्थ से काम कर रहे थे जो सल्टान रही के बाद दूसरी बेहतरीन ओस्त बंती है जब एकबाल हसन एक एक्स्टा अदाकार से हीरो बने तो सुल्तान राही को भी एक्स्टा और मौाविन अदाकार से विलन के तोर पर काम्याबी मिल चुकी थी और दोनों ने एक साथ मुतादित फिल्मों में मरकजी करदारों में काम किया था पिर ऐसा हुआ कि सुल्तान राह और एक साथ ही जिदुजेहत और उरूच का दोर भी देखा था अकबाल हसन ने तीन फिल्मों बदलेगी दुनिया साथी 1972 जवा मेरे देज़दा 1974 और गेर हाजिर उनसो नसी पर सर्माएकारी भी की थी 1942 में लाहूर में पैदा हुई और 14 नवंबर 1974 को एक कारहाद से में इंतिकाल हो गया था अदाकार तंजीम हसन और सलीम हसन इनके चोटे बाई थे